नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Aman Prayas GK GS में। तो दोस्तों, जैसा कि आज है आपका 11 सितंबर, और बोलने में भी डर लग रहा है लेकिन कोई नहीं। जैसा कि आपका आज 11 सितंबर और आपका SSC CGL का एग्जाम था, जो कि आपका सेकेंड शिफ्ट का भी एग्जाम आपका समाप्त हो गया है। लेकिन सेकेंड शिफ्ट में जो आपके 25 प्लस GK GS के पूछे गए थे, उनमें से अधिकतम जो रियल प्रश्न है वो मुझे प्राप्त हो गए थे, लेकिन उन प्रश्नों को हम डिस्कस नहीं कर सकते हैं। बाकी जो लोग समझदार हैं वो लोग समझदार हैं, उसी के आधार पर जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, ठीक है, उसको हम लोग देखने वाले हैं अभी की इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि इसका अगर आपको PDF लेना है तो उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर वहाँ पर PDF नहीं भी भेजा जाता है तो जो भी अपडेट होंगी PDF से रिलेटेड वो दोस्तों आपको वहीं पर बता दिया जाएगा। साथ में अगर इस चैनल को खुदा ना खास्ता कुछ होना लेकिन हो जाता है, ठीक है, जो कि कल ही हम लोगों ने पचास हज़ार जो सब्सक्राइबर है वो आपका अचीव किया था, जिसमें से पच्चीस हज़ार तो लोग मरे हुए ही होंगे। फिर भी अगर कुछ हो जाता है उसके लिए एक आपका बैकअप चैनल है जो कि बनाया गया है, जिसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, उसको भी आप लोग सब्सक्राइब करके रख ली रख लीजिएगा, ठीक है। बाकी हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। तो आपका जो पहला जो क्वेश्चन है आज का, जो आप लोग समझिए कि गंगूबाई हंगल हिंदुस्तानी शास्त्रीय परंपरा की एक भारतीय गायिका थीं, जिन्हें 1973 में संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वह निम्नलिखित में से किस संगीत घराने से संबंधित है, ठीक है। ये क्वेश्चन है आपका SSC CHSL 2021 10 जून 2022 शिफ्ट थर्ड में पूछा गया था। आंसर की आप लोग के पास है, आप लोग जाके मिला सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो दोस्तों आपका किराना घराना है। किराना घराना की जब हम लोग बात करते हैं तो ये उत्तर प्रदेश के शामली जिले के एक कस्बे और तहसील किराना या किराना से प्राप्त संगीत के इस घराने का नाम है। बाकी इस घराने के जो संस्थापक हुए वो आपके अब्दुल करीम खां हैं, ठीक है। अब्दुल करीम खां का भी जन्म आपका अठारह सौ बहत्तर में उत्तर प्रदेश में ही होता है और बीसवीं शताब्दी में इस घराने और सामान्य रूप से हिंदुस्तानी संगीत के सबसे महत्वपूर्ण संगीतकारों में से एक थे, ठीक है। तो ये पूछा गया था, सॉरी ये आपका SSC CGL 2021 में पूछा गया था शिफ्ट थर्ड में, ठीक है। ये सभी ये सारे जो क्वेश्चन हैं, ये टॉपिक है जो आपका प्रमुख घराना और उसके संस्थापक या जो भी कुछ उससे इंपॉर्टेंट बातें हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग आपको जो हमारा जो PDF है, जो ई बुक है, जो कि अमन प्रयास ई बुक के नाम से लॉन्च हुआ था, ठीक है, उसमें सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिया गया था। इसमें टोटल अभी 35 नहीं 36 टॉपिक हैं। अगर इसको आप लोग अभी परचेस करते हैं तो ये ई बुक सिर्फ आपको 49 रुपये, साथ में ई बुक के साथ अगर आप कोई PYQ भी परचेज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको 75 रुपये परचेज कर, ए, पे करना होगा। लाइक जैसे SSC CHSL exam अभी समाप्त हुआ है, चाहे CPO लेना चाहते हैं तो, तो इसमें जो भी एग्जाम हुए हैं उन सभी का अगर PDF लेना चाहते हैं तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। और इसको प्राप्त करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। व्हाट्सअप नंबर का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ रहेगा, आपको वहाँ पर रीडायरेक्ट हो जाना है। अगर आप लोग रीडायरेक्ट नहीं हो सकते हैं तो व्हाट्सअप नंबर सेव कर लीजिएगा, nine nine seven three seven four one triple six, ठीक है, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। अगर इस व्हाट्सअप नंबर पर आप लोग पीडीएफ प्राप्त नहीं कर पाते हैं तो आप लोग बासठ निन्यानवे जीरो अड़सठ एक पाँच नौ, ठीक है, इस पर भी व्हाट्सअप मैसेज कर पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो भी चीज़ें होंगी आप लोग को पूछना है इस ई बुक के बारे में तो आप लोग पूछ सकते हैं। ई बुक आपका हिंदी और अंग्रेजी दोनों लैंग्वेज में उपलब्ध है। अगर आप एनालिसिस अगर आपका बंद भी हो गया है या मान लीजिए कि वीडियो नहीं आ पाता है तो इसको भी आप लोग पढ़ के दस से बारह नंबर इंक्रीज कर सकते हैं। जितना बेनिफिट्स आपको एनालिसिस होता था उतना एनालिसिस आपको इस पीडीएफ से भी होगा, ठीक है, ऐसा स्टूडेंट करके आ रहे हैं, ठीक है। बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन आज पूछा गया वो पूछा गया कि दिल्ली का अंतिम सुल्तान कौन था, ठीक है। तो दिल्ली का अंत, अंतिम सुल्तान की बात करते हैं तो ये आपका इब्राहिम लोदी था, जो कि लोदी वंश का शासक था। दिल्ली सल्तनत में जैसा कि आपको मालूम होगा बारह सौ छह से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक, ठीक है, पांच क्रमिक राजवंश शासन किया था। पांच राजवंशों में अंतिम राजवंश था लोदी वंश, जिसका शासक था इब्राहिम लोदी, जो कि दिल्ली का अंतिम सुल्तान भी है जो कि बना था, ठीक है। इसके अलावा इब्राहिम लोदी के विषय में आपको मालूम होगा ये सिकंदर जो लोदी था उसका बेटा था या कहें तो उत्तराधिकारी था। पंद्रह सौ सत्रह में सिकंदर लोदी का मृत्यु होता है, इसके बाद ये शासक बनता है। फिर पंद्रह सौ छब्बीस तक पानीपत का जब तक प्रथम युद्ध नहीं हो जाता है तब तक ये शासन संभाल रहा होता है, लेकिन पानीपत का युद्ध ये लड़ता है बाबर के साथ और हार जाता है। हारने के साथ इसकी मृत्यु हो जाती है। इसके साथ ही लोदी वंश का अंत तो होता ही होता है, साथ में आपका दिल्ली सल्तनत का भी वंश होता है और मुगल साम्राज्य का उदय होता है, ठीक है। पांच राजवंशों को याद रखना है, इस्लाम राजवंश, इस्लाम राजवंश के मामलुक राजवंश जिसे कि हम लोग गुलाम वंश के नाम जानते हैं, खिलजी वंश, तुगलक वंश और सैयद और लोदी वंश, ठीक है। तो आज जो ई बुक आपका अपडेट होगा उसमें आपको दिल्ली सल्तनत से जुड़े सारे तथ्य आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो जो लोग ई बुक बाय करना चाहते हैं हम लोग बाय कर सकते हैं। बाकी हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कि लेंस की क्षमता का एसआई इकाई होती है, यानी कि लेंस की क्षमता की एसआई इकाई आपसे पूछा गया था। ये क्वेश्चन आपका एसएससी एमटीएस का जो एग्जाम हुआ था पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को शिफ्ट टू में वहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर था आपका डायोप्टर। डायोप्टर की बात करते हैं तो लेंस या लेंस या वक्रित दर्पण की माप की एसआई इकाई होती है। एक dioptre equal to one metre और यह प्रमुख रूप से व्युत्क्रम लंबाई की एक इकाई है। इसे डी अक्षर से डिनोट किया जाता है। जैसा कि कल आपसे पूछा गया था ई यू से किसे डिनोट किया जाता है तो इसका राइट आंसर गोल्ड था। उसी प्रकार से पूछा जा सकता है डी से किसे डिनोट किया जाता है तो डायोप्टर से, यहाँ दिखेगा कैपिटल डी है। नेक्स्ट आपका है कि शिवराम हेगड़े कौन से नृत्य से संबंधित है। शिव शिवराम हेगड़े की जब हम लोग बात करते हैं तो यह यक्षगान से संबंधित है। यक्षगान आपका कर्नाटक का एक लोक नृत्य है, कर्नाटक का आपका लोक नृत्य है, तो इसको भी याद रखना है। ठीक है, तो यक्षगान जो है शिवराम हेगड़े है, जो कि इसी से संबंधित है। बाकी यक्षगान से संबंधित कुछ और प्रमुख कलाकारों के बारे में हम लोग देखें तो शिवराम हेगड़े हुआ, सुब्रमण्यम धारेश्वर हुआ, कोटा शिवराम करण कारंत हुआ, इसके अलावा नेबरू नारायण हुआ। ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। इसके अलावा कड तोक मंजुनाथ भागवत हुआ, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि हाल ही में किस मंत्रालय ने निपुण भारत कार्यक्रम बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान पर राष्ट्रीय मिशन मिशन प्रारंभ किया? ये क्वेश्चन आपका राजस्थान पटवारी का एग्जाम हुआ था तेईस अक्टूबर 2021 को, शिफ्ट टू में भी पूछा गया था, जिसका राइट आंसर है आपका शिक्षा मंत्रालय। ठीक है, शिक्षा मंत्रालय ने निपुण, जिसका फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय समझ और संख्यात्मक के साथ पढ़ने में प्रवीणता के लिए राष्ट्रीय पहल भारत योजना शुरू किया गया। इसके अलावा इसका उद्देश्य तीन से नौ वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों को सीखने की जरूरत को पूरा करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन की जब हम लोग बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि मछली के हृदय में कितने कक्ष होते हैं। मछली के हृदय की जब हम लोग बात करते हैं तो उसमें आपका दो कक्ष होता है। ये भी क्वेश्चन कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर में आपसे पूछा गया होगा, जिसका डेटा अभी मेरे पास नहीं है, कहिएगा तो आपके सामने हम प्रस्तुत कर देंगे। ठीक है, तो मछली के हृदय में दो हृदय, मछली के हृदय में दो कक्ष होता है। सभी कशेरुकियों कशेरुकियों में एक पेशीय हृदय होता है। मछली का हृदय दो कक्षीय होता है, जिसमें एक कालीन होता है, एक नीले होता है। ठीक है, मछलियों में हृदय ऑक्सीजन रहित रक्त को पंप करता है, जिसे गलफोड़ों के द्वारा ऑक्सीजन युक्त किया जाता है और शरीर के अंगों तक पहुंचाया जाता है, जहां से ऑक्सीजन रहित रक्त हृदय में वापस आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि दोहा डायमंड लीग 2023 में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो दोहा डायमंड लीग की बात करते हैं तो इसमें नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक है जो कि जीता था, जो कि 5 मई 2023 को 88.67 मीटर भाला फेंककर यह उपलब्धि हासिल की थी। ठीक है, तो उसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि 2024 में जाकिर हुसैन को कौन सा पुरस्कार मिला है? ठीक है, आपसे पूछा गया था 2023, लेकिन यहाँ पर 2024 मेंशन करना मजबूरी है। ठीक है, तो 2023 में भी आपका जाकिर हुसैन को पुरस्कार मिला है, 2024 में भी मिला है। तो पहले हम लोग 2024 को देखते हैं, फिर हम लोग 2023 को देखेंगे। तो 2024 में जाकिर हुसैन को छियासठवां ग्रैमी अवार्ड मिला है। इसके साथ ही 2023 में बात करते हैं तो 2023 में इन्हें पद्म विभूषण मिला था। हालांकि ग्रैमी पुरस्कार और पद्म विभूषण दोनों आपके ऑप्शन में था, लेकिन 2023 था तो पद्म विभूषण होगा, 24 होता तो आपका ग्रैमी अवार्ड होता। साथ में 2002 में इन्हें पद्म भूषण अवार्ड, उन्नीस सौ अट्ठासी में इन्हें पद्मश्री अवार्ड, ये आपके तबला वादक थे, इस बात को भी याद रखना है। अल्लाह रखा के पुत्र हैं, अल्लाह रखा के बड़े बेटे हैं। ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में आता है, अल्लाह रखा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है भाई? तो तबला से। जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो तबला से ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करती है। ठीक है, तो योग्यताएं निर्धारित करती है अनुच्छेद संतावन। इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद संतावन। इसके अलावा भारत के राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद आपका बावन से लेकर बासठ तक का अनुच्छेद आता है, जिसमें अनुच्छेद बावन कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन कहता है कि संघ की कार्यकारिणी कार्यकारी जो शक्ति होगी वह राष्ट्रपति में निहित होगी। अनुच्छेद चौवन कहता है राष्ट्रपति का चुनाव। अनुच्छेद पचपन राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रियाओं से संबंधित है। अनुच्छेद छप्पन राष्ट्रपति के पद के कार्यकाल से संबंधित। संतावन पुनर्निर्वाचन हेतु पात्रता से संबंधित। अनुच्छेद अंठावन राष्ट्रपति के रूप में चुनाव हेतु योग्यताएं से संबंधित। अनुच्छेद उनसठ राष्ट्रपति के पद की शर्तों से संबंधित। साठ आपका राष्ट्रपति के राष्ट्रपति की शपथ से संबंधित। अनुच्छेद इकसठ राष्ट्रपति के विरोध महाभियोग से संबंधित है और अनुच्छेद बासठ राष्ट्रपति के पद की रिक्तियों की स्थिति में चुनाव से संबंधित है। ठीक है, ये पूछा गया। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि लघु या निम्न ज्वार कब बनता है। ठीक है, तो लघु या निम्न ज्वार की बात करते हैं तो जब सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी के समकोण यानी कि 90 डिग्री पर हो तो दोस्तों आपका लघु या निम्न ज्वार बनता है। ठीक है, ये आपके ऑप्शन था। लघु ज्वार भाटा जिसे कि हम लोग निप टाइड्स के नाम से जानते हैं, विशेष विशेषतः कमजोर ज्वार भाटा होता है जब सूर्य और चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल एक दूसरे के लंबवत होते हैं तभी ज्वार भाटा उत्पन्न होता है। और लघु ज्वार भाटा एक चौथाई चंद्रमा के दौरान उत्पन्न होता है। जब पूर्णिमा तथा अमावस्या के दिन आपका दीर्घ ज्वार यानी कि स्प्रिंग टाइड उत्पत्ति होती है जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा तीनों ही एक रेखा में हो। ठीक है, इसके अलावा बृहद ज्वार और लघु ज्वार के बीच अगर आपसे अनुमानित अंतराल पूछा जाता तो इसका राइट आंसर होता सात। ठीक है, लेकिन पूछा जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया वो पूछा गया जगन्नाथपुरी मंदिर में किन देवताओं की मूर्तियां स्थापित है। तो जगन्नाथपुरी मंदिर की बात हम हम लोग करते हैं तो भगवान श्री कृष्ण की मूर्तियां वहाँ पर स्थापित है। इसे तो भगवान श्री कृष्ण के अलावा भगवान जगन्नाथ जिसे कि श्री कृष्ण के नाम जानते हैं, बल बलभद्र जिसे बलराम के नाम से, सुभद्रा भगवान जगन्नाथ की बहन की भी मूर्तियां स्थापित हैं। इसके अलावा सुदर्शन चक्र की भी मूर्ति है। ठीक है, तो श्री कृष्ण ये आपके ऑप्शन में होगा। इसके अलावा जगन्नाथ मंदिर भारत के उड़ीसा राज्य के तटवर्ती शहर पुरी में स्थित है। यह मंदिर भगवान जगन्नाथ श्री कृष्ण को समर्पित है। इसे हिंदुओं के चार धामों में से एक माना जाता है। ठीक है, ये सभी क्वेश्चन पूछा गया। इसके अलावा भी और सारे क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो कि आपके एक्सपेक्टेड हैं, जहां से प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकते हैं। जैसा कि एक क्वेश्चन आपका है कि which of the following is not related to cricket. ठीक है, तो क्रिकेट से रिलेटेड कौन, सॉरी यहाँ पर क्रिकेट से संबंधित कौन सी ट्रॉफियाँ आपका नहीं है। चार ऑप्शन यहाँ आपको दे रहे हैं। एक है आपका रणजी, रणजी के अलावा दूसरा ऑप्शन है देवधर ट्रॉफी, इसके अलावा आपका है तीसरा दुरंड कप और चौथा है आपका दिलीप ट्रॉफी। ठीक है, तो आप लोग इसका आंसर बताइएगा, इसका आंसर क्या हो सकता है। मेरे अकॉर्डिंग तो इसका राइट आंसर आपका डुरंड कप होगा, क्योंकि आपका फुटबॉल से संबंधित है, ना कि क्रिकेट से। बाकी Ranji trophy, Deodhar trophy, Duleep trophy, इन सभी के बारे में हमारे ई बुक में विस्तार पूर्वक बताया जा चुका है। तो अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं लेकर तो उसे पढ़ सकते हैं, बाकी नहीं पढ़ना चाहते हैं तो मत पढ़िए। इसके अलावा और भी सारे क्वेश्चन हैं, जैसा कि आपको इनकरेक्ट चूज करना था, जैसा एक आपका लाइसोसेम, लाइसोसोम था, लाइसोसोम के आगे दिया गया था सुसाइडल बैग। ठीक है, कि लाइसोसोम को आत्महत्या का ठेली कहा जाता है, ये तो आपका सही था। इसके अलावा राइबोसोम दिया गया था जो कि प्रो, प्रोटीन सिंथेसिस का काम करता है। माइटोकॉन्ड्रिया था, पावर हाउस ऑफ सेल की काम करता है। एक आपका न्यूक्लियस का दिया गया था, मे बी वही आपका इनकरेक्ट था। बाकी आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में अगर आप लोग बताना चाहते हैं, जो लोग एग्जाम देकर आ रहे हैं तो ठीक है, बाकी मत बताइएगा, वही अच्छा है, पर्सनली बता दीजिएगा। इसके अलावा एक क्वेश्चन आपका आया कि किस युद्ध में, युद्ध के बाद, ठीक है, किस युद्ध के बाद जो ब्रिटिशर्स, ब्रिटिशर्स था, यानी कि जो अंग्रेज था, वो और ताकतवर हो गया था। ठीक है, ताकतवर हो गया था। तो चार ऑप्शन थे, battle, battle of Plassey, battle of Buxar and second battle of Carnatic and third battle of Panipat. ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा बैटल ऑफ प्लासी, यानी प्लासी के युद्ध के बाद। ठीक है, प्लासी के युद्ध जो आपका सत्रह सौ संतानवे में हुआ था, रॉबर्ट क्लाइव जिसका सेनापति था, ठीक है, उसके युद्ध के बाद ही आपका जो अंग्रेज था वो आपका ताकतवर हो गया था। ठीक है, इसके अलावा और क्वेश्चन है first movement of Gandhi ji for farmer, यानी कि गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया किसानों के लिए पहला आंदोलन कौन सा था। चार ऑप्शन है आपके पास, चंपारण हो गया, खेड़ा सत्याग्रह हो गया, अहमदाबाद मिल आंदोलन हो गया। ठीक है, तो ये क्वेश्चन तो आपका रिपीटेड है, कल परसों भी पूछा गया था। तो चंपारण सत्याग्रह इसका राइट आंसर है, जो कि आपका उन्नीस सौ सत्रह में होता है। गांधी जी उन्नीस सौ पंद्रह में आपका भारत आते हैं, इसके बाद उन्नीस सौ सत्रह में एक आंदोलन करते हैं जो कि चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है, जो कि किसानों के लिए ही किया गया था। ठीक है, तो इसको भी आप लोग देखिएगा। बाकी और क्वेश्चन हम लोग देखें तो निपुण हो गया, गंगूबाई हंगल हो गया, नीरज चोपड़ा हो गया, महात्मा गांधी नील विद्रोह, फिश मूवमेंट, आंसर पूछा था आर्टिकल 57 आर्टिकल हिस्ट्री से था, वैदिक सभ्यता से था। ठीक है, हिस्ट्री, हिस्ट्री से भी आपका एक वैदिक सभ्यता से प्रश्न पूछा गया था। बाकी आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में, नहीं तो व्हाट्सएप नंबर बताइएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा, अगर टेलीग्राम पे नहीं भी मिलता है तो वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि कहाँ मिलेगा, लेकिन मिलेगा ज़रूर। ठीक है, इसके बाद आपको एक बैकअप चैनल दिया गया है, उसको भी आप लोग को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि आप लोग को भी मालूम है कि चैनल कभी भी उड़ाया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे थ्रेट आप लोग कमेंट सेक्शन में भी देखिएगा, इस वीडियो अपलोड होगा उसके बाद, या फर्स्ट शिफ्ट का जो वीडियो है उसको देखने के बाद भी आप लोग को लगेगा कि कितना थ्रेट है जो कि दिया जा रहा है। बाकी आप लोग उसको कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाई चांस कुछ हो जाता है तो वहाँ पर हम लोग मिलेंगे फिर से। और ई बुक बाय करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में आपको व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर दे दिया गया है, वहाँ से भी आप लोग संपर्क करके इस ई बुक को प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।